इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद।
क्या वजह है कि मुसलमानों से पूरी दुनिया को प्रॉब्लम हो रही है? क्या वजह है कि यूरोपियन कंट्रीज में मुसलमानों के खिलाफ एक के बाद एक एक्शन लिए जा रहे हैं? क्या वजह है कि मुसलमानों पर से लोगों का भरोसा उठता जा रहा है, उठ चुका है इनफैक्ट यूरोप में तो। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, मैं लगातार बात कर रहा हूं कि यूरोप में कुछ बड़ा होने वाला है, इतना बड़ा जो पूरे मुस्लिम वर्ल्ड को झटका दे सकता है। यूरोप के कई देशों में इसकी शुरुआत हो भी चुकी है। आज के इस वीडियो में मैं इटली की बात करने वाला हूं। माइग्रेंट क्राइसिस का सबसे बड़ा शिकार इटली पिछले कुछ सालों में ऐसा कर दिया है उसने कि प्रवासियों और खासकर मुस्लिम प्रवासियों को लेकर वो बहुत ज्यादा सख्त होता जा रहा है। उसकी सरकार और जो दूसरे एडमिनिस्ट्रेशन के जो फैसले हैं उससे भले ही दुनिया भर में बवाल मच रहा है, लोग उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन इटली मुसलमानों को लेकर अपनी स्ट्रिक्ट पॉलिसी में किसी भी तरह की ढील देने के लिए तैयार नहीं है। इटली में मुसलमानों के लिए मैसेज साफ है कि अगर उनके नियमों के हिसाब से रहना है तो रहो, नहीं तो गेट लॉस्ट।
इटली का एक शहर अपने यहां से मुसलमानों को भगाने की तैयारी कर रहा है। एक के बाद एक ऐसे एक्शन लिए जा रहे हैं जो मुसलमानों को ये साफ-साफ बता रहे हैं कि अब यहां से अपना बोरिया बिस्तर बांधकर निकल लो।
आपको बताऊंगा कि इस शहर में मुसलमानों को लेकर क्या-क्या फैसले लिए गए हैं, लेकिन पहले आपको यह बता दूं कि इटली का ये जो शहर है, ये शहर है क्या, कौन सा शहर है, यहां पर क्या होता है और क्यों ये इतना इंपॉर्टेंट है।
इस शहर का नाम है Monfalcone. Monfalcone Gulf of Trieste के किनारे बसा है। ये स्लोवानिया के बॉर्डर के नजदीक भी है। ये एक इंडस्ट्रियल सिटी है। शिप्स, एयरप्लेन्स, केमिकल्स, रिफाइनरीज समेत कई इंडस्ट्रीज हैं यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात ये कि ये शहर यूरोप की सबसे बड़ी shipbuilding कंपनी फिनकैंतियरी का हेडक्वार्टर भी है।
तो इटली के इसी शहर ने फैसला किया है कि वो मुस्लिम क्राइसिस से छुटकारा पाने के लिए ना केवल खुद कड़े फैसले लेगा, बल्कि पूरे यूरोप के लिए वो एक बानगी भी बनेगा, एक एग्जाम्पल सेट करेगा।
तो हुआ यह है कि इटली के इस शहर ने क्रिकेट खेलने पर बैन लगा दिया है। शहर के किसी ग्राउंड में, किसी भी पार्क में, यहां किसी और भी जगह क्रिकेट खेलते पकड़े जाने पर 100 यूरो का फाइन लगाया है। इसके पीछे दलील ये दी जा रही है कि क्रिकेट इटली के कल्चर से मैच नहीं करता। लेकिन असलियत क्या है मैं आपको बताता हूं।
असलियत यह है कि Monfalcone में क्रिकेट केवल बांग्लादेशी मुसलमान खेलते हैं। जी हाँ, सही सुना आपने, बांग्लादेशी। Monfalcone में बांग्लादेशी मुसलमानों की तादाद अच्छी खासी है। Monfalcone की लगभग तीस हजार की कुल आबादी का वन थर्ड माइग्रेंट्स हैं, जिनमें सबसे ज्यादा आबादी बांग्लादेशियों की है। ये नब्बे के दशक में यहाँ शिप बनाने वाली कंपनी में काम करने के लिए पहुंचे थे और धीरे-धीरे इनकी आबादी बढ़ती चली गई।
तो हुआ ये कि ये लोग शहर के मैदानों में, पार्कों में क्रिकेट खेलने लग जाते थे। ये शहर की जो मेयर है उसे पसंद नहीं आया। उन्होंने कहा कि क्रिकेट का ना तो इटली के कल्चर से कोई नाता है, कोई मैच नहीं करता इटली के कल्चर से, और ना ही ये सुरक्षित खेल है। इसके साथ ही उन्होंने दलील दी कि क्रिकेट के लिए ग्राउंड बनाने और पिच बनाने के लिए बहुत पैसे खर्च होंगे, जिसकी जरूरत उन्हें महसूस नहीं होती। लेकिन सबसे गजब की बात तो उन्होंने ये कही कि हम उनके खेल के लिए इतना क्यों करें जबकि वो हमारे लिए कुछ भी नहीं करते। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? इसका सीधा मतलब ये है कि Monfalcone में रहने वाले बांग्लादेशी वहां की सोसाइटी के लिए कोई योगदान नहीं करते, वहां की सोसाइटी के लिए कोई फायदा नहीं पहुंचाते। लेकिन दोस्तों, क्रिकेट मैच करना तो अभी की बात है, Monfalcone में तो मुसलमानों के खिलाफ कई सालों से एक्शन लिए जा रहे हैं।
माइग्रेंट क्राइसिस से जूझ रहे इटली के Monfalcone शहर को साल 2016 में एक नई मेयर मिली। नाम था एना मारिया Cisint। एना ने यह साबित कर दिया कि यूरोप के माइग्रेंट्स और मुस्लिम पॉपुलेशन क्राइसिस का सॉल्यूशन निकाला जा सकता है, लेकिन उसके लिए कड़े और मजबूत फैसले लेने होंगे, भले ही उसके लिए कितना भी विरोध क्यों ना झेलना पड़े। 2016 में मेयर बनने के बाद एना ने Monfalcone के कल्चर और सिविलाइजेशन को बचाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी। एना ने खुलकर मुसलमानों की उन हरकतों का विरोध करना शुरू कर दिया जो इटली के कल्चर को बदलने की और उन्हें तोड़ने मरोड़ने की कोशिश कर रहे थे। अब इसे देखिए, यूरोपियन कंट्रीज में मुस्लिम माइग्रेंट्स महिलाएं बीच पर बुर्के जैसी ड्रेस पहने रहती हैं। इसे बुर्किनी कहा जाता है। इटली में भी यही हाल था, लेकिन मेयर एना ने इसके खिलाफ आवाज उठानी शुरू कर दी। इस ड्रेस को इटली के कल्चर के खिलाफ बताया। पिछले साल उन्होंने Monfalcone के मुस्लिम कम्युनिटी को एक ओपन लेटर लिखकर साफ कहा कि समुद्र में बुर्किनी पहनना बंद करना होगा।
अब कोई अगर ये सवाल करे कि भाई जिसे जो सही लगे, जो अच्छा लगे, वैसे कपड़े पहनकर समंदर में जाएं, उसमें रोक टोक क्यों है? तो इसका जवाब देता हूं। आप बताइए, क्या सऊदी अरब में, यूएई, कतर में सी बीच पर यूरोपियन कल्चर वाले कपड़े पहनकर जाएं तो क्या वहां के लोगों को बर्दाश्त होगा? ईरान में बिना हिजाब की यूरोपियन महिलाएं घूम सकती हैं क्या? नहीं ना। बिकनी पहन के सऊदी अरब में तो नहीं जा सकती कोई।
क्यों? क्योंकि वो ड्रेस उनके कल्चर के हिसाब से मैच नहीं करती। तो इटली इस्लामिक ड्रेस को क्यों बर्दाश्त करे?
एना ने अपने शहर में इस्लामिक डोमिनेंस पर और भी जबरदस्त चोट की है। 2023 में ही Monfalcone में इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर बंद कर दिए गए। खूब बवाल मचा, islamophobia के नाम पर खूब हंगामा हुआ, लेकिन फैसला नहीं बदला। एना का अगला फैसला और भी बड़ा ही जबरदस्त था। उन्होंने शहर में सार्वजनिक स्थानों पर तो नमाज पर पाबंदी लगा ही दी, लाउड स्पीकर पर अजान भी बंद करवा दिया। एना को इन फैसलों को लेकर खूब विरोध भी झेलना पड़ा। आरोप लगाए गए कि इन फैसलों की वजह से इटली के सबसे बड़े shipyard के वर्कर्स में दरार पड़ रही है। आरोप लगाए गए कि इस्लामोफोबिक पॉलिसीज की वजह से मुस्लिम माइग्रेंट्स को परेशानी झेलनी पड़ रही है। पूरा मुस्लिम वर्ल्ड छाती पीट रहा है कि इटली के एक शहर में मुसलमानों को नमाज पढ़ने के लिए एक जगह तक नहीं है। अरब देश इटली पर इसे लेकर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एना पीछे नहीं हटी। कई मामलों में उन्हें कोर्ट जाना पड़ा, कई बार उन्हें जान से मारने की धमकी भी मिली, लेकिन वो ना तो डरी ना ही झुकी। वो लगातार इस्लामिक कट्टरवाद पर निशाना साधती रहती हैं। इसी साल मई में उन्होंने ना केवल शरिया लॉ और मुसलमानों में पॉलीगमी यानी कई शादियों की प्रथा पर भी सवाल उठाए हैं। वो इस बात को खुलकर कहने में जरा भी नहीं हिचकती कि मुस्लिम इटली के कानून का पालन नहीं करते, वो केवल अपने लिए मस्जिद मांगते हैं।
तो इटली के Monfalcone शहर में ना तो मस्जिद है, ना ही लाउड स्पीकर पर अजान, ना खुले में नमाज पढ़ने की इजाजत। यानी रहना है तो इटली के हिसाब से रहो, नहीं तो यहां से दफा हो जाओ। और मुसलमानों के खिलाफ ऐसे एक्शन केवल Monfalcone की मेयर ने नहीं लिए, इटली की गवर्नमेंट ने भी ऐसे ही फैसलों से इटली को इस्लामिक स्टेट बनाने का सपना देखने वाले कट्टरपंथियों की चूलें हिला दी।
इटली की georgiameloni गवर्नमेंट भी मस्जिद से बाहर नमाज पढ़े जाने पर रोक लगाने के लिए कानून बनाने की तैयारी कर रही है। असल में नमाज के नाम पर सड़क को घेर लेना, कहीं भी गाड़ी पार्क कर देना, रास्ता जाम कर देना इटली के लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। ये ना तो इटली के कल्चर से जल करता है, ना ही सोसाइटी से और ना ही ट्रैफिक रूल्स से। इसलिए इटली ने इसके खिलाफ सख्त कानून बनाने का फैसला किया है। इसके साथ ही सरकार ने वेयर हाउसेज और गराज में चल रही मस्जिदों के खिलाफ भी एक्शन लिया। और तो और नई मस्जिदों के निर्माण को लेकर भी कानून इतने सख्त कर दिए कि इटली में नई मस्जिदें बनाना नामुमकिन सा हो गया है। मेलोनी ने ईद पर स्कूलों में मिलने वाली छुट्टी को भी बंद करने का ऐलान किया था। हालांकि बाद में स्कूलों ने बच्चों के लिए छुट्टी कर दी थी। उनकी सरकार के मंत्री भी ये कई बार कह चुके हैं कि रमजान के लिए स्कूलों को बंद करना इटली की सभ्यता का हिस्सा नहीं है। मेलोनी के ऐसे ही कड़े फैसलों की वजह से उन्हें भी मुस्लिम वर्ल्ड टारगेट करता रहता है।
मुस्लिम माइग्रेंट से एक और बहुत बड़ा खतरा ना केवल इटली को है बल्कि उस हर देश को है जहां इतनी बड़ी तादाद में ये पहुंच रहे हैं, वो है क्राइम रेट में जबरदस्त इजाफा।
वो भी क्राइम अगेंस्ट वुमन, यानी बच्चियां, महिलाएं, लड़कियां, इनके खिलाफ।
इटली में बलात्कार की वारदातों में जबरदस्त तेजी आई है और इसके पीछे हैं वो माइग्रेंट्स जो मिडिल ईस्ट और अफ्रीकन कंट्रीज से इटली आए हैं। ये इसी साल फरवरी की खबर है। इटली की एक तेरह साल की बच्ची के साथ सात इजिप्शियन माइग्रेंट्स ने बलात्कार किया था। इस वारदात ने पूरे यूरोप को झकझोर दिया था। लेकिन इस तरह के एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों मामले सामने आ चुके हैं जहां इन माइग्रेंट्स ने इटली की लड़कियों और बच्चियों को अपना निशाना बनाया है। इसे लेकर इटली के लोगों में इतना डर बढ़ने लगा है कि वो बच्चियों को घरों में छोड़कर बाहर जाने से घबराने लगे हैं। इसके अलावा ये माइग्रेंट्स हत्या, लूटपाट, ट्रैफिकिंग जैसे और भी संगीन अपराधों में शामिल रहते हैं।
और सबसे गंभीर बात यह है कि इनमें से ज्यादातर माइग्रेंट्स मुस्लिम होते हैं, फिर वो चाहे मिडिल ईस्ट के हों, अफ्रीका के हों या फिर एशियन हों, मतलब पाकिस्तानी या बांग्लादेशी हों। और तभी इटली में मुसलमानों के खिलाफ लोगों का गुस्सा जो है वो भड़क रहा है। तभी चाहे वो Monfalcone की मेयर हों या फिर इटली की प्राइम मिनिस्टर georgiameloni, वो मुसलमानों के खिलाफ एक्शन ले रही हैं, उनकी मस्जिदें बंद करवा रही हैं, इस्लामिक रिचुअल्स और प्रैक्टिसेस पर अंकुश लगा रही हैं। साफ है कि वो ये समझ चुके हैं कि मुसलमान न केवल उनके कल्चर और सोसाइटी के लिए थ्रेट हैं, बल्कि उनके और उनके परिवार की सेफ्टी के लिए भी बड़ा खतरा है। और ये आगे अभी और बढ़ने वाला है। दूसरे देश भी ये चीजें अडॉप्ट करने लगे हैं धीरे-धीरे। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, लोगों तक ये बात पहुंचाइए। और जिन दोस्तों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई आपसे अनुरोध है, आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा, क्योंकि अगर बेल आइकॉन आपने नहीं दबाया है तो हमारे द्वारा अपलोड किए गए किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचे। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।